हे एवरीवन, मैं हूँ शुभी और आप देख रहे हैं Glam Up. लड़की पैदा हुई तो माँ बाप का चेहरा उतर जाना, उसे मनहूस बुलाना, उसको बराबरी का हक नहीं देना जैसी चीज़ें आज भी होती है। स्पेशली विलेज एरियाज में आज भी ये सब होना नॉर्मल सी बात है। इसी पर बेस्ड एक tv show star plus पर टेलीकास्ट हुआ है जिसका नाम है faltu. इस शो में लड़की के पैदा होने पर गांव वाले उसका नाम faltu रख देते हैं। उसको बाहर वाले तो कोसते हैं ही, पर उसकी माँ भी उसे दिन भर जली कोटी सुनाती रहती है। इस शो की लीड एक्ट्रेस niharika chouksey बहुत ही कम एज में मात्र 17 साल की उम्र में एक बहुत बड़ा रोल निभाने जा रही है एंड नो डाउट ट्रेलर से ही लोग उनकी एक्टिंग से इम्प्रेस हो गए। पर कौन है niharika chouksey, कहाँ से बिलोंग करती है वो, कैसे उन्होंने इस शो के ऑडिशन तक का रास्ता तय किया और अपनी पढ़ाई के साथ साथ कैसे वो इस शो को मैनेज कर रही है, साथ ही ये रिश्ता क्या कहलाता है जैसा शो उन्होंने आखिर क्यों छोड़ा। niharika chouksey की लाइफ से जुड़ी ऐसी ही अनजानी बातें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। niharika chouksey का जन्म 21 अप्रैल 2005 को बुरहानपुर मध्य प्रदेश में हुआ था और सब उन्हें प्यार से नीहू बुलाते हैं। उनकी फैमिली में उनके पेरेंट्स के अलावा उनका एक छोटा भाई भी है, अनमोल चौकसे। उनके फादर का नाम बंटी चौकसे है, जो पेशे से एक बिजनेसमैन है और उनके फादर के सपोर्ट की वजह से ही वो आज इतनी यंग एज में लीड ब्रेक पाने में कामयाब रही है। वो बताती है कि जब से वो समझदार होने लगी और उन्हें पता लगा कि चाइल्ड आर्टिस्ट नाम की भी कोई चीज होती है, तभी से उन्हें एक्टिंग ही करनी थी। लेकिन इस फील्ड में कोई डायरेक्ट कांटेक्ट ना होने की वजह से उन्होंने स्टार्टिंग से ही इस इंडस्ट्री में खुद से जगह बनाने के लिए काफी मेहनत की है। बट इस इंडस्ट्री में आना भी उनके लिए आसान नहीं था। पहले उन्होंने अपने पेरेंट्स को कन्विंस किया, जिस पर उनके फादर ने उन्हें समझाया कि इतना जल्दी सब कुछ नहीं होता है। निहारिका को अपने पेरेंट्स की बात भी सही लगी तो उन्होंने अपने फादर से ये कहा कि प्लीज पापा, पहले एक बार मुंबई तो घूमने चलते हैं, फिर देखेंगे। इस बात पर उनके फादर भी कन्विंस हो गए और मुंबई जाकर उन्होंने जगह जगह ऑडिशंस दिए, साथ ही इंट्रोडक्शन भी दिया। और लकीली 6 महीने बाद उन्हें yeh hai mohabbatein show में कैमियो रोल का ऑफर आ गया और वो मुंबई शिफ्ट हो गई। लेकिन इससे पहले मुंबई से उनका दूर दूर तक कभी कोई नाता नहीं था। इसके बाद उन्हें काफी tv ads के ऑफर मिलने लगे और वो H D F C bank, Amazon, Sophie, Dabur Gulabari जैसे कई tv ads में नजर आई। बाद में वो स्वरा भास्कर के साथ जहां चार यार और, और नुसरत भरूचा के साथ जनहित में जारी जैसी मूवीज में स्क्रीन शेयर कर चुकी है। इन सब के बाद उन्हें उस शो का पार्ट बनने का मौका मिला जिसके आज सभी दीवाने हैं। star plus के ये रिश्ता क्या कहलाता है शो में उन्होंने बिरला परिवार की बेटी निष्ठा बिरला का रोल निभाया था। इस शो से उन्हें बहुत कुछ सीखने को भी मिला और ये शो उनकी लाइफ का पहला शो था जिसमें उन्होंने लंबे समय तक काम किया। इस शो में काम करते टाइम उन्हें दूसरे प्रोजेक्ट्स के लिए भी टाइम मिल जाता था, पर निहारिका ने इस शो को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उन्हें स्क्रीन स्पेस बिल्कुल ही नहीं मिल पा रहा था।
और उन्हें लगा कि इस साल उनके ट्वेल्थ बोर्ड्स भी है तो यही सही टाइम है इस एज ग्रुप के रोल से निकलकर लीड रोल के लिए ट्राई करने का। एंड ये रिश्ता क्या कहलाता है शो के मेकर्स ने निहारिका के इस कंसर्न को समझा और उनका कॉन्ट्रैक्ट पूरा ना होने से पहले ही उन्हें जाने भी दिया। फिर दो महीने तक निहारिका ने सिर्फ और सिर्फ लीड रोल्स के ऑडिशन दिए। पढ़ाई और काम बैलेंस करने के बारे में वो बताती है कि वो एडमिशन के लिए ऐसे ही स्कूल कॉलेज चूज करती है एंड करेंगी जो उनकी इस फील्ड को सपोर्ट करते हुए उनके एग्जाम्स भी मैनेज कर ले। इससे पहले भी वो जिस स्कूल में थी वहाँ के स्टाफ एंड टीचर्स भी सपोर्टिव थे एंड प्रेजेंटली वो जिस कॉलेज में है वहाँ भी सब कुछ अच्छे से मैनेज हो जाता है। लेकिन faltu जैसे शो के लिए सेलेक्ट होने के लिए निहारिका ने इसका ऑडिशन दिया और सेलेक्ट होते ही सबसे पहले इसकी स्क्रिप्ट पढ़ी और समझी कि इस शो का नाम आखिर faltu क्यों है, और इसी दौरान वो इस शो के इमोशन कनेक्ट को भी समझ गई थी। इंटरेस्टिंग बात ये थी कि निहारिका ने ही इस शो के लिए पहला ऑडिशन दिया था। शो के प्रोड्यूसर ने उसे देखा और एक हफ्ते में ही उनके पास कॉल आ गया था। जुलाई के लास्ट वीक में ही निहारिका इस शो के लिए फाइनलाइज कर ली गई थी, बट उन्हें इस बारे में इसलिए नहीं पता था क्योंकि इस बीच उनके बहुत सारे मॉक टेस्ट भी हो रहे थे और मंथ के एंड में उन्हें बताया गया कि उन्हें फाइनलाइज कर लिया गया है। अपने इस लीड कैरेक्टर से कनेक्ट करने के बारे में निहारिका का कहना है कि उनको तो कभी इस तरह का भेदभाव नहीं झेलना पड़ा और वो अपने पेरेंट्स के मामले में बहुत लकी रही है, बट उनके कुछ रिलेटिव्स कहा करते थे कि इसे इंडस्ट्री में नहीं होना चाहिए बल्कि बाद में शादी करके बच्चे पैदा करने चाहिए। पर निहारिका मानती है कि जो कहानी शो में दिखाई गई है वैसा तो हम अक्सर देखते ही हैं, भले ही लड़की का नाम faltu रखा जाए या ना रखा जाए, लेकिन उनको कई बार ऐसा फील करा जाता है कि वो कहीं ना कहीं लड़कों से कमजोर है। भले उतना गलत तरीके से ना हो जितना faltu के साथ हो रहा है, लेकिन थोड़ा बहुत तो होता ही है और ज़्यादातर गर्ल्स ऐसा कभी ना कभी तो रियल लाइफ में फेस करती ही है, इसलिए सभी लड़कियां faltu के रोल से कनेक्ट कर पाएंगी। निहारिका अपने लीड रोल से काफ़ी ज़्यादा इसलिए कनेक्ट कर पा रही है क्योंकि उसकी तरह ही उनके खुद के भी कई सारे सपने हैं। उसे लाइफ में काफ़ी कुछ बड़ा करना है और वो ही एग्जैक्ट सेम थिंग निहारिका के साथ भी है। साथ ही faltu मुंहफट और इमोशनल भी है जो खुद निहारिका भी है, इसलिए निहारिका इस शो से बहुत कनेक्ट कर पाती है। I hope निहारिका इस तरह ही लाइफ में बहुत आगे जाए। इसी विश के साथ मैं इस वीडियो को यहीं एंड करना चाहूंगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें। ये थी niharika chouksey की लाइफ से जुड़ी छोटी सी अनजानी सी life journey. आप अपना प्यार इस वीडियो को लाइक करके मुझे जरूर दें। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.